आज हम बनाएँगे अमरूद का चटपटी सी चाट। इसे बनाने में बस दो मिनट का टाइम लगेगा और खाने में उससे भी कम टाइम लगेगा, क्योंकि इतना टेस्टी बनता है ना कि कब ख़त्म हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। तो चलिए इस चटपटी सी चाट को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले अमरूद को ले लेंगे, अच्छे से धो लेंगे। इसका ऊपर का जो काला वाला पार्ट है उसको हटा देते हैं, नीचे डंठल वाला जो पार्ट थोड़ा सा हार्ड होता है उसको भी हटा देते हैं। अब हम अमरूद को काट लेंगे। जितने छोटे या बड़े आपको इसके टुकड़े रखने हैं उस हिसाब से इसको छोटे बड़े टुकड़ों में काट लीजिए। और इस तरीके से काटने के बाद अब हम इसको एक बॉक्स में डाल लेते हैं। ढक्कन वाला बॉक्स में डाल लेंगे ताकि इसे मिलाने में आसानी होगी। तो इस तरीके का एक बॉक्स ले लीजिए, इसमें आप सारे अमरूद को काट के डाल लीजिए। यकीन मानिए दोस्तों, ये चाट इतना बढ़िया बनता है ना कि आप इसे चाट चाट के खाएँगे, एकदम चटकारे ले लेके। तो ये देखिए हमारा सारा अमरूद कट गया है, इसे मैं बॉक्स में डाल ली। अब हम क्या करेंगे, थोड़े से इसमें स्पाइसेस डालेंगे। तो पहले मैं थोड़ा सा नींबू का रस इसमें निचोड़ लेती हूँ और अब मैं इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल लेती हूँ। अब हम इसमें स्वाद अनुसार काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा वाइट नमक जो नॉर्मल यूज़ होता है उसको भी डाल लेंगे। एक चम्मच हरी चटनी डाल लेंगे और एक चम्मच इमली का पल्प, या आपके पास इमली की चटनी हो तो वो डाल लीजिए। और इसका ढक्कन लगा लेते हैं बॉक्स का। अब हम इसको अच्छे से हिला लेंगे। तो 10 से 15 बार ये बॉक्स को इस तरीके से हिलाते जाइए, हिलाते जाइए, हिलाते जाइए, अच्छे से ये मिल जाएगा और हमारा चाट बन के तैयार है। आप इसे सर्व करिए, चटकारा ले लेके खाइए, फैमिली को खिलाइए, बहुत मज़ेदार बन के तैयार होता है। कभी-कभी फ्रूट को इस तरीके से भी खाना चाहिए, फ्रूट का टेस्ट भी बदल जाता है और हमें एक नई रेसिपी भी मिल जाती है। तो आप लोग भी ट्राई करिए और टेस्ट लीजिए और फिर कमेंट में बताइएगा कैसा बना आपका चाट। अभी तो पहले मैं इस चाट को चेक कर लेती हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।